जय हिंद दोस्तों, आज हम लोग एक नए टॉपिक के साथ आपके सामने हैं और यह सेक्स एजुकेशन से संबंधित है, यौन शिक्षा से संबंधित है। बहुत सारे युवाओं का यह मांग था कि सर सेक्स एजुकेशन के बारे में कुछ बताया जाए, यौन संबंधों के बारे में या यौन संबंधी जो समस्याएँ होती हैं उन पर भी चर्चा की जाए, क्योंकि इसकी सही सही जानकारी नहीं मिल पाती है और जो युवा लोग होते हैं उनके मन में कई तरह की भ्रांतियां भी मन में चलती है, कई तरह के मन में विचार उत्पन्न होते हैं जिसके कारण वो मिसगाइड हो जाते हैं, जिसके कारण वो दिग्भ्रमित हो जाते हैं। तो इन सब समस्याओं के समाधान हेतु हमने सोचा कि चलो इसको रियल वे में एक सही तरीके से कैसे बताया जाए और जिसके कारण सही सही जानकारी युवाओं तक पहुंचे। तो इन्हीं सब उद्देश्यों को लेकर हमने यह वीडियो बनाया है ताकि आपको सही सही जानकारी मिले। जानकारी के अभाव में कई बार क्या होते हैं कि बहुत सारे बच्चे नीम हकीम के पास चले जाते हैं, कई सारे बच्चे गलत रास्ते को अपना लेते हैं और इस तरह से उनका शारीरिक परेशानी तो होता ही है, साथ साथ आर्थिक दोहन भी होता है और वो वो <clears throat> काफ़ी मानसिक रूप से भी परेशान होते हैं। तो हम चाहते हैं कि आपका शरीर भी तंदुरुस्त रहे, आपका सेक्सुअल लाइफ भी अच्छा रहे और आपको मानसिक परेशानी भी ना हो, आप तनाव मुक्त रहें और आपका आर्थिक बचत भी हो। तो इन सब उद्देश्यों को लेकर हमने सही जानकारी देने के ख्याल से ही ये टॉपिक को चुना है, जिसका नाम है शीघ्रपतन, मतलब PREMATURE_EJACULATION, या इसको Early Ejaculation कहेंगे या PREMATURE_EJACULATION कहेंगे। मतलब है PREMATURE_EJACULATION, मतलब इजेकुलेशन किसको कहते हैं, एक एक चीज़ को बहुत बारीकी से समझे, ध्यान से समझे और मुझे उम्मीद है कि ये वीडियो आपके जीवन में ज़रूर परिवर्तन लाएगा और आपके मन में जो भी समस्याएं होंगी उसका समाधान करेगा। देखिए यहाँ पर है कि PREMATURE_EJACULATION किसको कहते हैं, तो प्री का मतलब होता है पहले, अर्थ को समझिए, प्री का मतलब क्या होता है पहले, और मैच्योर, मैच्योर का मतलब क्या होता है परिपक्व, परिपक्व होने से पहले, और इजेकुलेशन, इजेकुलेशन का मतलब होता है निकलना, रसस्खलन होना। जैसे पेनिस से, लिंग से जो स्पर्म निकलता है, लिंग से जो वीर्य का रसस्खलन होता है, वीर्य जो बाहर निकलता है, उसी घटना को क्या कहते हैं इजेकुलेशन, जिसका हिंदी में है शीघ्रपतन। शीघ्र शब्द से ही स्पष्ट है, शीघ्र मतलब बहुत जल्दी और पतन मतलब उस निकल जाना। तो इसको किसको कहते हैं, इसी का दूसरा टर्म है Early Discharge. आखिर इसको कैस, किस कैसे कहेंगे कि शीघ्रपतन की समस्या है? देखिए, जब कोई व्यक्ति अपने सेक्सुअल लाइफ में जाता है, जब वो शारीरिक संबंध अपने सेक्स पार्टनर के साथ बनाता है, तो उसमें सेक्स पार्टनर के साथ शारीरिक संबंध बनाने का जो एक आदर्श पैमाना है वो है कि दोनों उसमें क्या हो, जब क्लाइमेक्स पर हो, आ, मतलब चरमोत्कर्ष पर हो, तो दोनों को सेटिस्फेक्शन होना चाहिए, दोनों को संतुष्टि मिलनी चाहिए।
कई बार ऐसा देखा गया है कि बहुत सारे जो युवा होते हैं उनके साथ क्या होता है कि पेनिस को वेजाइना के अंदर, मतलब लिंग को योनि के अंदर प्रवेश करते के साथ ही क्या हुआ कि सीमेन बाहर निकल गया। तो बताइए कि जब सीमेन योनि में प्रवेश करते के साथ ही लिंग को सीमेन बाहर जब निकल जाएगा तो फिर वो सेक्सुअल इंटरकोर्स कैसे कर पाएगा? तब तो वो तो यौन संबंध नहीं बना पाएगा। यौन संबंध बनाने के लिए है कि पेनिस का अपवर्ड एंड डाउनवर्ड, मतलब आगे पीछे की ओर मूवमेंट होना चाहिए, आगे पीछे की ओर उसमें मूवमेंट होना चाहिए, लेकिन वो नहीं हो पाता है। और कई बार ऐसा होता है कि एक दो स्ट्रोक के बाद ही क्या होता है कि वो सीमेन बाहर निकल जाता है, जिसको इजेकुलेशन कहते हैं। तो आखिर इसको कैसे हम लोग समझेंगे कि आखिर शीघ्रपतन की समस्या है? तो शीघ्रपतन की समस्या का देखिए, अगर कोई व्यक्ति मान लिया जाए कि उसका रिटेंशन टाइम, मतलब कि वो अगर आदर्श जो पैमाना है वो अगर दो से पाँच मिनट तक यौन संबंध बना पाता है तो उसको सामान्य स्थिति माना जाता है। और बहुत अच्छा होता है अगर पाँच से दस मिनट तक चलता है तो वो बहुत ही अच्छा माना जाता है। लेकिन मिनिमम दो से पाँच मिनट के बीच में इजेकुलेशन होना चाहिए, दो से पाँच मिनट के बीच में पेनिस से स्पर्म बाहर निकलना चाहिए। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि 10 सेकेंड के अंदर, 20 सेकेंड के अंदर ही अगर सीमेन बाहर निकल गया पेनिस से तो समझिए कि वो शीघ्र पतन की समस्या से ग्रसित व्यक्ति है, ठीक है ना। इसी का परिभाषा हमने यहाँ पर लिखा है कि जब शारीरिक संबंध, शारीरिक संबंध कोई इंटरकोर्स कहेंगे, फिजिकल रिलेशन कहेंगे, या क्वाइटस कहेंगे, या मैथुन कहेंगे, सहवास कहेंगे, इसका बहुत सारा हिंदी टर्म होता है, तो आप कोई भी टर्म का यूज कीजिए, के दौरान सामान्य समय अवधि से पूर्व, सामान्य समय अवधि से पूर्व जब क्या होता है, सीमेन का रसखलन होता है, रसखलन को ही क्या कहते हैं, इजेकुलेशन। अगर इसको सामान्यतः कहें तो बाहर निकलना, स्पर्म का, सीमेन का लिंग से बाहर निकलने की क्रिया को क्या कहते हैं, इजेकुलेशन हो जाता है, तो इसको क्या कहते हैं, शीघ्रपतन कहते हैं। देखिए इसका कारण क्या है, इसका बहुत सारा कारण हो सकता है, जिसमें कुछ तीन चार जो मुख्य कारण है उसको हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। पहला कारण है क्या है, घबराहट। अत्यधिक घबराहट होने की स्थिति में भी होता है या अत्यधिक बेचैनी होने के कारण भी होता है। अब जैसे कोई लड़का है अपने सेक्स पार्टनर के साथ यौन संबंध बनाने के लिए गया, उसके मन में तरह तरह की प्रश्न उठते हैं, बहुत सारा बेचैनी है कि चलो कितना जल्दी हम यौन संबंध बनाएं, कितना जल्दी हम फिजिकल रिलेशन में आ जाएं, कितना जल्दी सेक्स करें, तो ये बेचैनी है। या फिर है कि घबराहट है, पता नहीं हम अपने जो सेक्स पार्टनर उसको संतुष्ट कर पाएंगे कि नहीं, पता नहीं हमसे हो पाएगा कि नहीं। तो ये जो मन में जो घबराहट, बेचैनी और जो डर का जो माहौल है, इसके कारण भी कई बार क्या होता है कि जो सीमेन पहले ही नहीं डिस्चार्ज हो जाता है। मतलब संतुष्टि से पहले, मतलब जो सामान्य टाइम पीरियड जो दो से पाँच मिनट है उससे पहले ही डिस्चार्ज हो जाता है, मुश्किल से दस से बीस सेकेंड तक चलता है और आ, क्या होता है कि सीमेंट बाहर निकल जाता है। और इस स्थिति में क्या होता है कि जो उसका सेक्स पार्टनर फीमेल है वो तो पूरी तरह से असंतुष्ट हो जाती है, क्योंकि जब दोनों अगर संतुष्ट हो तभी जाकर इसको अच्छा सेक्सुअल रिलेशन को माना जाता है, अच्छे संबंध को माना जाता है। तो पहला है कि अत्यधिक घबराहट होना और बेचैनी, इसलिए जब भी शारीरिक संबंध बनाए तो घबराहट के माहौल में नहीं बनाए, बल्कि आप शांत माहौल में बनाएं, आप दिमाग को पूरी तरह कूल रखें और ये समझें कि ये जो शारीरिक संबंध बन रहा है ये एक एक्ट है, सॉरी ये एक क्या है, लाइफ का पार्ट है। इसको लेकर ज़्यादा ज़्यादा बेचैन भी नहीं होना, ना ज़्यादा घबराना, ये तो एक जीवन का एक हिस्सा है, ऐसा मानकर चले। दूसरा होता है कि किसी किसी के लिंग में क्या है, पेनिस में संवेदनशीलता अत्यधिक होता है, मतलब सेंसिटिविटी, मतलब हल्का भी टच करने पर क्या होता है कि उसके शरीर में कंपन ज़्यादा होने लगता है। तो ये सेंसिटिविटी अधिक होने के कारण भी कहीं क्या, क्या होता है कि लिंग में ज्यों ही लिंग योनि के मुंह पर गया, अब तो योनि के मुंह पर गया तो योनि जो भी तो मुलायम है, योनि मुलायम है तो वहाँ भी सेंसेशन होगा। और पेनिस का जो, जैसे ये पेनिस है तो ये पेनिस का जो आगे का भाग होता है, इसको जिसको क्या कहते हैं, ग्लांस पेनिस, इसको कहते हैं ग्लांस पेनिस या हिंदी में कहते हैं सीसन मुंड। तो ये ज्यों ही टकराता है कहाँ पर, योनि से, योनि के मुंह से टकराया तो इतना ज़्यादा सेंसेशन होता है कि इधर से क्या हुआ कि सीमेन बाहर निकल गया, ये सीमेन बाहर निकल गया तो ये तो अपना परफॉर्मेंस सही से नहीं कर पाया, तो ये तो सेक्सुअल परफॉर्मेंस क्या हुआ, नहीं हो पाया। तो जब परफॉर्मेंस आपका अच्छा नहीं रहेगा, जब आप अच्छा से सेक्स नहीं कर पाएंगे तो ये शीघ्रपतन का शिकार व्यक्ति है और इसका इलाज की ज़रूरत है। तो इसलिए सेंसिटिविटी ज़्यादा रहने पर भी ऐसी स्थिति होती है। उसके बाद क्या है कि जो सेक्स होता है, जैसे अभी हम बोले कि ये जीवन का एक हिस्सा है, ये हमको मान के चलना चाहिए। इसके लिए ज़्यादा आत्मकुंठित नहीं होना चाहिए, ना ही ज़्यादा उत्तेजित होना चाहिए, ना मतलब एक नॉर्मल होना, नॉर्मल लाइफ जीना चाहिए। क्योंकि जिस तरह से भूख लगती है खाना खाते हैं, प्यास लगती है पानी पीते हैं, सांस लेते हैं, जीवन की हर क्रिया करते हैं, वैसे ही एक सेक्सुअल लाइफ भी है जो हर व्यक्ति अपना व्यतीत करता है, अपना सेक्सुअल लाइफ को एंजॉय करता है। तो ये जो यौन संबंध है ये क्या है कि एक रिदम में चलता है। क्या होता है, एक रिदम मतलब एक लय में होता है। लेकिन अगर कोई व्यक्ति उस लय को तोड़ देता है, मतलब अगर जैसे एक गीत का ही ले लीजिए, कोई भी आप एक गाना गुनगुनाइए तो उसका एक सुर ताल है, एक लय है। अगर आप उस गाने को लाइन, जैसे अगर मान लिया जाए कि कोई गाना का पंक्ति है, उस पंक्ति को आप अगर ऐसे पढ़ेंगे तो लगेगा कहानी पढ़ रहा है, लेकिन उसी पंक्ति को अगर लयबद्ध होकर आप गाएंगे तो लगेगा कि सुरीला भी सुनेगा और अच्छा भी लगेगा और आनंद भी देगा। तो उसी ढंग से सेक्सुअल लाइफ भी है। तो सेक्सुअल लाइफ भी है, लयबद्ध होना चाहिए, रिद्म के साथ होना चाहिए। अगर लयबद्ध होकर हम यौन संबंध बनाते हैं तो क्या होगा कि खुद भी संतुष्टि मिलेगी और हम अच्छे से सेक्स में परफॉर्मेंस भी दे सकते हैं, एक अच्छा इंजॉयमेंट भी होगा, अच्छा आनंद की भी अनुभूति होगी और हम अपने सेक्सुअल पार्टनर को भी खुश कर सकते हैं। लेकिन जब ये एबनॉर्मल हो जाता है, एबनॉर्मल असामान्य, किसी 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 को होता है बहुत ज़्यादा बेचैनी होता है कि कितना जल्दी हम सेक्स कर लें, पता नहीं कितनी घबराहट होती है, मतलब। तो ये एबनॉर्मल रिदम के कारण भी क्या होता है कि सीमेन बाहर निकल जाता है। इसके अलावा कुछ खान पान में भी कमी के कारण भी होता है। जैसे अगर मान लीजिए जाए कि भोजन में मैग्नीशियम की कमी है या जिंक की कमी है तो उसके कारण भी होता है, सीमेन पर इसका असर पड़ता है। जैसे जिंक, जिंक का संकेत होता है जेडन और मैग्नीशियम का एमजी, अगर इसकी कमी है तो इसके कारण भी सीमेन जो है PREMATURE होकर इजेकुलेट हो जाता है, ये शीघ्रपतन होता है। देखिए इसके कारण देखिए कुछ व्यक्तियों में क्या होता है, बहुत सारी भ्रांतियां हैं। जैसे कुछ भ्रांतियों को देखिए, अक्सर क्या होते हैं कि जो युवा लोग होते हैं वो पॉर्न मूवी को देखते हैं, ब्लू फिल्मों को देखते हैं, तो उसमें देखते हैं कि जो पॉर्न मूवी के जो स्टार हैं तो वो आ, मतलब आधा घंटा एक घंटा तक सेक्सुअल एक्ट को परफॉर्म कर रहा है, तो वो क्या देख रहा है कि बहुत देर तक वो शारीरिक संबंध बना रहा है, सेक्स कर रहा है, तो वो सोचता है कि ये क्रिया मेरे साथ क्यों नहीं हो रही, हम क्यों नहीं एक एक घंटे तक सेक्स कर पा रहे हैं या आधे घंटे तक सेक्स कर पा रहे हैं। तो ये समझना चाहिए कि वो एक्ट है, वो एक फिल्म है, वो उसमें जो फिल्माया गया है वो हंड्रेड परसेंट सही नहीं है, वो छोटे छोटे टुकड़ों में काट कर जोड़ दिया गया है, है ना। तो वो रियल लाइफ में वैसा नहीं होता है। तो बहुत सारे लोगों में ये मन में भ्रांति होती है कि नहीं, वो एक घंटा तक अगर सेक्स कर रहा है तो हम भी एक घंटा तक करें तभी जाकर आ, मेरा सेक्सुअल लाइफ ठीक है, अदरवाइज ठीक नहीं है। इस हीन भावना से ग्रसित हो जाते हैं। तो आप पॉर्न मूवी का नकल ना करें, ये बहुत बड़ी भ्रांति होती है। देखिए इसके परिणाम स्वरूप क्या हुआ, किसी को अगर शीघ्र पतन की समस्या है तो हमारा जो समाज है, भारतीय समाज, इसमें सच सच बताया जाए तो यौन क्रिया पर हमेशा मौन व्रत रखने की परंपरा है। यौन पर मौन रहते हैं, अक्सर लोग चर्चा नहीं करते हैं। अगर चर्चा भी करते हैं तो अपने दोस्तों के साथ करते हैं, वो भी दबी जुबान से करते हैं, खुलकर चर्चा नहीं करते हैं। हर जीवन की हर बात को हम लोग शेयर कर देते हैं, जो जीवन का एक नितांत गोपनीय चीज़ है उस या कोई भी है, आर्थिक लेन देन कुछ भी है, उसको भी हम लोग उजागर कर देते हैं। लेकिन जो सेक्सुअल लाइफ होता है, जो जीवन से संबंधित चीज़ है, उसको हम लोग किसी के सामने शेयर नहीं करते हैं। यहाँ तक कि ठीक है आप किसी के सामने मत कीजिए, लेकिन डॉक्टर के सामने तो कर सकते हैं। तो हम लोग डॉक्टर से भी नहीं मिलना पसंद करते हैं, लगता है कि पता नहीं वो मेरे बारे में क्या सोचेगा, कैसे हम अपने मुंह से बोलेंगे कि मैं हम सेक्स करने से पहले मेरा जो है पेनिस से निकल जाता है सीमेन। तो इससे क्या होता है कि व्यक्ति हीन भावना का शिकार हो जाता है, मन ही मन आत्मकुंठित हो जाता है, मन ही मन सोचते रहता है पता नहीं हमको कोई बीमारी है, पता नहीं क्या है, पता नहीं हमें नामर्दगी नामर्दी तो नहीं आ गया, पता नहीं हम कैसे व्यक्ति हैं। इस तरह की ढेर सारी बातों से वो उलझते रहता है। उसके बाद क्या होता है कि वो सेक्स करने से दूर भागेगा। अब ज्यों ही सीमेन उसका पहले Early Discharge होता है, पहले ही निकलने लगता है, तो उसको लगता है कि चलो जितना हो सके यौन संबंध से दूर रहे, जितना हो सके अपने जो पार्टनर है, लाइफ पार्टनर, उससे दूरी बना कर रहे। बातचीत करेगा, लेकिन जब सेक्सुअल परफॉर्मेंस की बात आएगी, जब उसको सेक्स करने की बात आएगी, तो वो सोचेगा कि करनी काट के भागते रहे। तो वो क्या होता है कि सेक्स करने से दूर भागता है। इसके परिणाम स्वरूप क्या होता है कि उसका जो अपना पति पत्नी का जो जीवन है उसमें भी तनाव आता है और व्यक्ति कई सारे मानसिक और शारीरिक परेशानियों से भी उलझ जाता है, उससे ग्रसित हो जाता है। इसलिए अगर आपके साथ इस तरह की कोई भी समस्या है तो आप अपने नज़दीकी नज़दीकी डॉक्टर से मिलें, जो सेक्सोलॉजिस्ट है, जो विशेषज्ञ हैं, जो अनुभवी डॉक्टर हैं, उनसे जाकर बात करें, उनसे मिले, खुलकर चर्चा करें। इसमें शर्माने की क्या बात है, ये तो जीवन का एक हिस्सा है, है ना। सेक्सुअल लाइफ तो जीवन का एक पार्ट है, तो इसमें शर्माने और घबराने की ज़रूरत कहाँ है। इसलिए आप अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिले, नीम हकीम के चक्कर में ना पड़ें, जो सड़क छाप लोग हैं उन सब के चक्कर में पड़कर अपना आर्थिक दोहन ना करवाएं, ना ही अपने जीवन को बर्बाद करें। देखिए इसका इलाज क्या है, तो पहला नंबर कुछ एक्सरसाइज है, जैसे कीगल व्यायाम है, KegalExcercise है। तो KegalExcercise से क्या होता है, जो ये पेल्विक गार्डिल है, पेल मतलब ये जो मसल है वो सब मसल का एक्सरसाइज होता है। एक्सरसाइज होने कि वहाँ का मसल थोड़ा मजबूत होता है, जिसके कारण क्या होता है कि जब आप स्ट्रोक मारते हैं, जब आप सेक्सुअल पार्टनर के साथ जब शारीरिक संबंध बनाते हैं अपने लाइफ पार्टनर के साथ, तो थकान अनुभव नहीं होता। जैसे मान लिया जाए कि हम अपने हाथ से पाँच किलो वजन को उठाने का प्रैक्टिस करें जिम में जाकर या घर पर ही काम करके, तो क्या होगा, यहाँ की मांसपेशी मजबूत हो जाएगी। जब मजबूत हो जाएगी तो हम किसी भी हेवी वजन को भी, मतलब वस्तु को उठाएं तो ज़्यादा भारी नहीं लगेगा, हम लोग आराम से उठा सकते हैं। उसी ढंग से अगर जो ये जो पेल्विक पोर्शन जो होता है वहाँ की मांसपेशी में थोड़ी बहुत मजबूती आ जाए तो आसानी से आप जब सेक्स क्रिया करेंगे, जब यौन संबंध बनाएंगे, तो उस समय थकान महसूस नहीं होगा और आप अच्छे से परफॉर्मेंस दे सकते हैं। दूसरा है कि स्टॉप एंड स्टार्ट तकनीक टेक्निक। स्टॉप एंड स्टार्ट तकनीक का मतलब क्या होता है कि रुक रुक कर सेक्स करें। जैसे आप मान लीजिए मान लिया जाए कि आप फीमेल के योनि के अंदर अपने लिंग को प्रवेश किए, तो दो चार बार जब स्ट्रोक मारा जाता है, या मान लीजिए दस से पंद्रह बार, आप जितने, हर एक व्यक्ति में अलग अलग होता है, जब आप स्ट्रोक मार रहे हैं मतलब पेनिस को अंदर बाहर योनि में कर रहे हैं, तो एक समय ऐसा आता है जब लगता है कि अब हमारे शरीर से सीमेन बाहर निकलने वाला है। जब ज्यों ही ये फीलिंग हो, ज्यों ही ये अनुभव हो, तो आप अपने लिंग को क्या करें, शरीर से बाहर निकाल दें, यौन मतलब वेजाइना से बाहर निकाल दें। और उस समय क्या करें, पंद्रह से बीस सेकंड के लिए बाहर में रखें और अपने दिमाग को स्थिर करें, दिमाग को थोड़ा सेक्स से हटा कर रखें। उसके कारण क्या होगा, जो स्पर्म निकलने वाला होता है, जो सीमेन बाहर निकलने वाला होता है, वो कुछ देर के लिए रुक जाएगा। फिर आप यौन क्रिया में लिप्त हो जाएं, फिर आप सेक्स सेक्स करें, परफॉर्म करें, कोई दिक्कत नहीं है।
तो यही होता है स्टॉप एंड स्टार्ट, मतलब रुके 10 से 15 सेकेंड के लिए या 20 सेकेंड के लिए आप रुके, फिर लगे कि आप नॉर्मल हो गए तो फिर आप सेक्स करें, फिर लगे कि अब सीमेन बाहर ही निकलने वाला, फिर आप बाहर पेनिस को निकाल लें, फिर रुके। तो ये क्रिया अगर आप दोहराते हैं तो आपके अंदर कॉन्फिडेंस भी आएगा और आप देखेंगे कि रियली आपके अंदर जो परफॉर्मेंस था, जो पहले टाइमिंग जो जीरो अब जीरो टाइमिंग था या कुछ समय के बाद जो निकल जाता था, अब थोड़ा देर के लिए आप अच्छे से कर पा रहे हैं और आपको आनंद की भी अनुभूति होगी और अच्छा भी लगेगा। तीसरा है कि स्क्वीज टेक्निक। स्क्वीज टेक्निक में क्या होता है कि मान लिया जाए कि एक स्थिति आया, क्लाइमैक्स पर जब जाता है पुरुष, जब वो चरमोत्कर्ष पर जाता है तो पेनिस से क्या होता है कि सीमेन निकलने ही वाला होता है। जब लगे कि अब निकलने वाला है तो पेनिस को बाहर निकालें और जैसे मान लिया जाए कि ये पेनिस है तो इसको एक अंगूठा और ये जो तर्जनी है इसकी सहारा से हल्का सा इसको प्रेस करें, दाबें। अब इतना ज़्यादा ज़ोर से नहीं दाबना है कि पेनिस का जो टिश्यू है वही डैमेज हो जाए या पेनिस में पूरा अकड़न ख़त्म हो जाए या पेनिस में इंजरी हो जाए, ऐसा नहीं करना, ज़ोर से नहीं दाबना, ना ही हल्का से टच करना है, बल्कि इतना प्रेस करना है, इतना ज़ोर से दबाना है कि मतलब क्या हो कि ज़्यादा पेनिस पर दबाव भी ना पड़े और कम भी दबाव ना पड़े। तो वो अपने अनुसार थोड़ा एडजस्ट कर लेना है माइंड को। उसको क्या करना है, दाबना है। दाब के मुश्किल से पाँच सेकेंड के लिए रखना है। तो क्या होगा कि धीरे धीरे जो स्पर्म बाहर निकलने वाला हो रहा था वो अंदर रुक जाता है। उसके बाद क्या है कि जब देखिए कि अब ठीक है, अब हम फिर से करने के योग्य हो गए, कोई दिक्कत नहीं, अब सीमेंट बाहर नहीं निकल सकता है, तो फिर आप इस क्रिया को दोहराएं। इसको कहते हैं स्क्वेज टेक्निक। तो इन तीनों तकनीकों को अपनाकर आप क्या कर सकते हैं कि अपने सेक्सुअल परफॉर्मेंस को, जो आपका जो यौन संबंध का जो ड्यूरेशन है, जो समय अवधि है, उसको आप बढ़ा सकते हैं और शीघ्र पतन को रोक सकते हैं। इसके अलावा आप अपने खान पान में भी कुछ सुधार लाइन लाना होगा। खान पान में जैसे अभी बताए थे कि जिंक और मैग्नीशियम की कमी से भी होता है, सीमन Early_Discharge होता है, सीमन पहले निकलता है, वीर्य जो पहले निकल जाता है, उसको रोकने के लिए क्या करना है, देखिए तरबूज, अभी तो गर्मी का महीना है, तरबूज खाइए, तरबूज कितना अच्छा है। हम लोग गर्मी के सीज़न में देखिए प्रकृति जो है ना, प्रकृति आयुर्वेदिक चीज़ों का खजाना है। प्रकृति में जो भी चीज़ है सब हमारे सेहत के लिए लाभदायक है। हम लोग क्या करते हैं, अभी गर्मी आया, कोई गेस्ट आए घर पर या कोई दोस्त है, चलो पार्टी मनाना है, दोस्त के साथ पार्टी मनाना है, चलो ठंडा पीते हैं। तो ठंडा पी के सोचते हैं कि हम बहुत अच्छा पार्टी मनाते हैं, लेकिन ठंडा हमारे जीवन के लिए उतना लाभदायक तो नहीं है। लेकिन अगर मान लो तरबूज पार्टी मनाए <laughs> है ना, अगर हम दोस्त हैं, चलो दस दोस्त हैं, चलो एक तरबूज खरीदते हैं अच्छा से, हम सब लोग खाते हैं, तो सेहत के लिए लाभदायक है और गर्मी से भी बचेगा, उसमें जो जो पोषक तत्व है हमारे शरीर के लिए लाभदायक है। तो तरबूज का सेवन करें। तरबूज में क्या है कि सिट्रुलिन है जो शीघ्रपतन की समस्या के लिए रामबाण है तरबूज, इसलिए गर्मी में तरबूज जरूर खाएं। उसके बाद सहजन, सहजन जो अभी भी सहजन जो मिल ही रहा है, मोरिंगा जिसको कई मोरिंगा भी कहते हैं, तो सहजन की सब्जी खाएं। ये कैंसर निरोधी भी है, कैंसर को भी रोकता है और शीघ्रपतन की भी समस्या में इसका बहुत बड़ा योगदान है, उसको रोकने में, शीघ्रपतन को ख़त्म करने में। उसके बाद लहसुन, लहसुन जो है हम लोग तो जैसे घर में जो खाना बनाते हैं, सब्जी बनाते हैं तो इसमें लहसुन तो डालते ही हैं, लेकिन अगर लहसुन की दो तीन कली को क्या करें कि अगर कच्चा चबा जाएं या फिर उसको घी में हल्का फ्राई कर लें और सुबह खाली पेट एक दो कली को चबा के खा जाएं, पानी पी लें, फिर आधा घंटा के बाद आप कुछ खाना खाएं, तो ये आपके लिए और ज़्यादा फायदेमंद होगा। कौन? लहसुन, और शीघ्रपतन को रोकेगा। इसमें एलिसिन पाया जाता है। इस ढंग से दालचीनी है, ये भी हम लोग सब्जी में देते हैं, मसाला के रूप में यूज करते हैं। यह अश्वगंधा है, आयुर्वेदिक पौधा है, होता है, आयुर्वेद में इस, इसका बहुत उपयोग होता है। तो इस तरह से क्या कि हम अपने खान पान के द्वारा भी शीघ्रपतन को रोक सकते हैं। इसलिए आपसे अपील है कि आप गलत रास्ते पर ना जाएं, बल्कि और इस चीज़ को घबराएं नहीं। अगर आपको मान लिया जाए कि किसी के साथ भी ये समस्या है तो इस चीज़ को ये मत सोचें कि आप ही के साथ ऐसी समस्या है। अगर देखा जाए तो लगभग तीस परसेंट से ज़्यादा पुरुषों में ऐसी समस्या है। आप अकेले ऐसे व्यक्ति नहीं हैं जिसमें ये समस्या है। लगभग तीस परसेंट से ज़्यादा पुरुषों में शीघ्रपतन की समस्या है, लेकिन वे जानकारी के अभाव में या गलत जानकारी के कारण या लाज शर्म के कारण किसी को बहकावे में आकर क्या होते हैं कि वो बीमारी को या तो दबा के रखते हैं या फिर गलत रास्ते पे चले जाते हैं। इसलिए आप सही उपचार करें, अपने नज़दीकी डॉक्टर से मिले, जहाँ पे आपके शहर में, मोहल्ला में, अगल-बगल में जहाँ भी जो विशेषज्ञ हैं, यौन रोग से संबंधित सेक्सोलॉजिस्ट हैं, उनसे आप मिलें, उनसे उपचार लें। ना डरने की बात है, ना घबराने की बात है, ना शर्माने की बात है। ये तो हमारे जीवन का हिस्सा है, ये सब तो होते रहता है, ठीक है। तो इस तरह से आप अपने सेहत को बचा सकते हैं और अपनी समस्या का निदान पा सकते हैं। I hope आपको ये वीडियो ज़रूर अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा होगा तो आप कमेंट सेक्शन में अपना जो व्यू है, अपना विचार ज़रूर लिखेंगे और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर करें। फिर हम सेक्स से संबंधित, यौन समस्याओं से संबंधित अगला वीडियो लेकर जल्दी आपके पास आएंगे। तब तक के लिए धन्यवाद।